रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साह श्रिक हमेरोत्रा गिलोई का नाम तो आप सब ही ने सुना होगा अगर आप नहीं जानते हैं तो आज हम आपको बताएंगे कि गिलोई क्या है और इसके फायदे क्या है और क्या नुकसान आईए जानते हैं मारे इस खास रपोर्ट में आयूरबेद में बहुत सी ऐसी औसधियां हैं जिनके इस्तमाल करने से आप सब सेहत मंद रह सकते हैं ऐसी एक औसधी का नाम है गिलोग गिलोग बेहत स्वास्त वर्धक और प्रसिद औसधियों में से एक है बता दे कि गिलोग के साथ उसका जूस भी सेहक के लिए बहतर माना जाता है अगर आप अपनी गाइट में गिलोग के जूस को जोडते हैं तो उससे सेहक को कई फायदे हो सकते हैं अगर आप तनाव को दूर करना चाहते हैं तो गिलोई का जूस आपके बेहत कामा सकता है बता दें कि गिलोई के जूस के अंदर एंटी स्ट्रेस गुर मौजूद होते हैं जो ना केवल तनाव को दूर करने में मददगार सावित होते हैं बलकि ब्यक्तिके मूट को सुधारने में भी बेहत मददगार साबित होते हैं अब बात आती है गिलोए के अगले फायदे के बारे में रोग प्रतिरोधक छमता को बढ़ाने में गिलोए का जूस बेहत कामा सकता है खायस बात ये है कि गिलोए के जूस में युमियोनो मौडियोन लेटरी प्रभाव मौजूद होता है जो ना केवल रोग प्रतिरोधक छमता को बढ़ाने में मददगार साबित होता है बलकि ब्यक्ति को कई बिमारियों से दूर रखने में भी आपके कामा सकता है इतना ही नहीं गिलोए के धेरो फाइदे हैं जिने हम जानते भी हैं और नहीं हैं आगे हम आपको बताएंगे तीसरे फाइदे के बारे में बतादे कि पाचन ख्रिया को चुस्त दुरुस्त रखने के लिए गिलोए का जूस बेहद असरदार हो सकता है ये ना केवल आतों में मजबूती लाता है बलकि पाचन शम्ता को सुधारने में फाइदे मन साविक हो सकता है अगर आप पाचन ख्रिया से जुड़ी समस्याओं से परेशान हैं तो गिलोए के जूस को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं वही इसका चौथा फाइदा ये है कि शरीर में खून की कमी यानि एनेमियां की समस्याओं से परेशान लोग इससे बचाओं के लिए गिलोए का जूस ले सकते हैं वही आईरन के आउसोसर को बढ़ावा देने के साथ साथ ये एनेमियां की समस्या से राहत भी दिलाता है इसके अलावा ब्लेड में लाल सफेद रट कोशिकाओं को बढ़ावा देता है इससे एनेमियां की समस्या से छुटकारा मिलता है इसके साथ ही अब हम बात करेंगे पांच में फायदे के बारे में शारीरिक समस्याओं को दूर करने के साथ साथ बुखार की समस्या को दूर करने में भी गिलोई का जूर बेहत कारगर साबित हो सकता है गिलोई की जड़ और तने का अर्ख बुखार से राहत दिलाने में मदद करता है इसके साथ ही शरीर से बैक्टीरिया को भी दूर रखने में मदद करता है गिलोई के फायदे तो आप सब ने जान लिये लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके नुकसान क्या क्या है अगर नहीं जानते तो हम आपको बताएंगे जो लोग मधुमेह की बिमारी से पीडित हैं या मधुमेह की दवाई ले रहे हैं वो गिलोई के जूस का सेवन ना करें क्योंकि गिलोई के सेवन से ब्लड सुगर की कमी हो सकती है अब बात करेंगे इसके दूसरे नुकसान के बारे में गिलोई की तासीर गर्म होती है ऐसे में जादा सेवन करने से पेड़ से सम्बंधित कुछ समस्याएं हो सकती है जैसे जलन और गैस की समस्या इसके साथ ही गर्भावस्था के दौरान गिलोई के जूस का सेवन करने से पहले जौक्टर की सला जरूर लेनी चाहिए फिल्हाल सेह से जुड़ी इस कड़ी में अभी के लिए बस इतना ही आगे मापको ऐसी ही तमाम जानकारियों के बारे में बताते रहेंगे तब तक के लिए आप देखते रहेंए प्राइम टिवी